SAMARTH CLASSES में सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे बजट के बारे में। जी हाँ, बजट के बारे में। बजट के बारे में महत्वपूर्ण तथ्यों को देखेंगे, इसलिए वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखना है। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं। भारत का पहला बजट, भारत का पहला बजट जो पेश किया गया था वो 1860 में भारत को भारत में बजट पेश किया गया। ईस्ट इंडिया कंपनी के स्कॉटिश अर्थशास्त्री और राजनेता कौन थे? जेम्स विल्सन ने। याद रखना इस नाम को, जेम्स विल्सन ने सबसे पहले भारत का बजट पेश किया था। ठीक है, स्वतंत्र भारत का, जब भारत स्वतंत्र हो गए तो सबसे पहले किसने बजट पेश किया, ये भी याद रखना। उन्नीस सौ सैंतालीस में वित्त मंत्री आर के शनमुखम चेट्टी ने, आर के शनमुखम चेट्टी ने सबसे पहला बजट पेश किया था स्वतंत्र भारत का। और जब, जब भारत आज़ाद नहीं हुई थी उस समय जेम्स विल्सन, ये दोनों नाम याद रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, इसके बाद है एक सौ बासठ साल पुराना है भारत में बजट का इतिहास, एक सौ बासठ साल पुराना, याद रखना है। सबसे आ, इस बार जो बजट पेश हुआ बिरानवेवां बजट पेश हुआ। इस बार जो बजट पेश किया गया 2022-23 का जो बजट आया वो बिरानवेवां बजट था। उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्र भारत का पहला बजट, उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्र भारत का पहला बजट 26 नवंबर को पेश किया गया था। याद रखना है, 26 नवंबर को पेश किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। गणतांत्रिक भारत का पहला बजट, गणतांत्रिक भारत का पहला बजट मतलब जब हमारा संविधान लागू हो गया 1950 में, तो किसने बजट पेश किया? याद रखना इसे जॉन मथाई ने पेश किया था। याद रखना इस नाम को, जॉन मथाई ने पेश किया था। इस बजट में रूस की तर्ज पर एक योजना आयोग का खाका तैयार किया गया था 1950 में। ठीक है, योजना आयोग ने भारत को बुनियादी विकास का रास्ता तय करने की दिशा दिखाई। उस समय जो बजट पेश किया गया था, इनकम टैक्स की दरें 30% से घटाकर 25% की गई, 25% कर दिया गया इनकम टैक्स। ठीक है, और उससे पहले जो है 1.21 लाख से अधिक की आय पर 55% टैक्स लगता था, बहुत ज़्यादा टैक्स लगता था, उसको खत्म कर दिया गया 1950 में। और कितना किया गया, 30% से घटाकर इधर 25% कर दिया गया। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं और क्या इसमें है।
उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में, मतलब इंदिरा गांधी के कार्यकाल में उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर के बजट को काला बजट कहा जाता है। क्यों? इंदिरा गांधी सरकार में यशवंत राव बी चौहान ने इस बजट को पेश किया था। क्यों काला बजट कहा जाता है? क्योंकि उस वर्ष के दौरान राजकोषीय घाटा काफी बढ़ा हुआ था। ठीक है, यह वह समय था जब भारत गंभीर आर्थिक संकट से गुजर रहा था, उस इसलिए इस बजट को काला बजट कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। देखिए फिर इंपॉर्टेंट है, 2017 में यानी अरुण जेटली के समय 2017 तक रेल बजट और केंद्रीय बजट अलग-अलग पेश किए जाते थे। हाँ, हम लोग जानते हैं कि पहले जो है रेल बजट और केंद्रीय बजट अलग-अलग पेश किए जाते थे। 2017 में रेल बजट को बजट में मिलाकर एक साथ पेश किया गया, यानी 2017 में जो बजट आया वो एक ही साथ पेश हुआ, रेल बजट को अलग से पेश नहीं किया गया। अब सिर्फ एक ही बजट। बिरानवे साल तक, याद रखना इसको, बिरानवे साल तक रेल बजट को अलग से पेश किए जाने के बाद 2017 में रेल बजट को केंद्रीय बजट से मिलाकर एक साथ पेश किया गया। किसके, कौन थे उसमें वित्त मंत्री? अरुण जेटली, याद रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, इसके बाद इंपॉर्टेंट है फिर 10 बार रिकॉर्ड बजट पेश किया, मतलब पूछा जाएगा कि सबसे अधिक बार बजट किसने पेश किया, तो पूर्व प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई ने उन्नीस सौ बासठ से लेकर उन्नीस सौ उनसत्तर तक। ठीक है, टोटल 10 बार बजट पेश किए। 9 बार पी चिदम्बरम ने, उसके बाद नंबर आता है पी चिदम्बरम ने, जिन्हें 9 बार बजट पेश किए। ठीक है, इसके बाद आता है नंबर वित्त मंत्री प्रणब मुखर्जी ने 8 बार बजट पेश किए। प्रणब मुखर्जी ने कुल 8 बार बजट पेश किए, सबसे अधिक बार मोरारजी देसाई। ठीक है, उसके बाद नंबर आता है पी चिदम्बरम, तब आता है प्रणब मुखर्जी। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, इसके बाद प्रिंट से लेकर पेपरलेस तक का सफर, माने 1950 तक बजट की कॉपी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऊंचा एग्जाम में पूछा जाता है। 1950 तक बजट की कॉपी राष्ट्रपति भवन में प्रिंट होती थी, लेकिन लीक होने के बाद प्रिंटिंग नई दिल्ली के मिंटो रोड स्थित एक प्रेस में होने लगी। ठीक है, प्रेस में छपने लगी है। यहाँ बोला जाता है कि सीतारमन ने पेपरलेस बजट पेश किया। पूछा जाएगा कि सब सर्वप्रथम पेपरलेस बजट किसने पेश किया, तो निर्मला सीतारमन ने देश में पहली बार कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान 2021-22 के लिए पेपरलेस बजट पेश किए। किसने? निर्मला सीतारमन, निर्मला सीतारमन ने। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, क्या है इसके बाद? उन्नीस तक फरवरी के अंतिम वर्किंग डे, मतलब लास्ट डे फरवरी का, को बजट पेश किया जाता था तथा इसे शाम में पाँच बजे देश के सामने रखा जाता था, माने पाँच बजे से इसकी शुरुआत होती थी उन्नीस तक, याद रखना। उसके बाद क्या हुआ? उन्नीस सौ निन्यानवे में तत्कालीन वित्त मंत्री यशवंत सिन्हा ने इसे सुबह ग्यारह बजे से पेश करना शुरू किया। ऐसा क्यों किया गया कि बहुत अधिक लेट हो जाता था, बारह एक रात हो जाती थी, इसलिए इसे दिन में ही पेश करना शुरू किया। किसने? तो वित्त मंत्री यशवंत सिन्हा ने। कब? तो उन्नीस सौ निन्यानवे के बजट से, याद रखना है। पहले कब होती थी? फरवरी के अंतिम वर्किंग डे में और पाँच बजे शाम से शुरुआत। बाद में किया गया इसे ग्यारह बजे से पेश करने का शुरू कर दिया गया। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। बजट भाषण में सर्वाधिक शब्द। उन्नीस सौ इक्यानवे में नरसिम्हा राव सरकार के तहत मनमोहन सिंह ने 18,650 शब्दों में सबसे लंबा बजट भाषण दिया। ठीक है, तो पूछा जाएगा कि सबसे लंबा बजट भाषण किसने दिया? तो मनमोहन सिंह ने। 18,650 शब्द याद रखना है। इधर है जेटली ने एक घंटा उनचास मिनट बात की। तो 2018 में तत्कालीन वित्त मंत्री अरुण जेटली ने 18,604 शब्दों के साथ भाषण शब्द गणना के मामले में दूसरा सबसे लंबा भाषण दिया। ठीक है, 18,604 शब्द का, और इनका था 18,000, यानी इनका रिकॉर्ड ये तोड़ नहीं पाए, लेकिन दूसरे नंबर पर आ गए अरुण जेटली। जेटली ने एक घंटा उनचास मिनट तक बात की, याद रखना एक घंटा उनचास मिनट तक। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। 2017 में तत्कालिक वित्त मंत्री अरुण जेटली, ये भी इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। 2017 में तत्कालीन वित्त मंत्री अरुण जेटली ने 1 फरवरी को बजट पेश करने की परंपरा की शुरुआत की। 1 फरवरी से। कब? 2017 से। यानी पहले हम बताएँ फरवरी के लास्ट वर्किंग डे में होता था, लेकिन अब इसकी शुरुआत कर दी गई 1 फरवरी को। 2015 के बजट में सबसे बड़ा ऐलान करते हुए तत्कालीन वित्त मंत्री अरुण जेटली ने वेल्थ टैक्स को खत्म कर दिया, मतलब स्वास्थ्य पर जो टैक्स लगता था उसे समाप्त कर दिया गया 2015 में। किसने? अरुण जेटली ने। नेक्स्ट देखते हैं, इंपॉर्टेंट है।
1977 में तत्कालीन वित्त मंत्री हीरू भाई मूलजी भाई पटेल ने सबसे छोटा बजट भाषण दिया था। पूछेगा सबसे छोटा बजट भाषण तो 1977 में वित्त मंत्री हीरू भाई मूलजी भाई पटेल ने कितने शब्दों का, मात्र 800 शब्दों का भाषण दिया, सबसे छोटा बजट भाषण। ठीक है, इस ये भी याद रखना, सबसे बड़ा भी हो गया और सबसे छोटा भी हो गया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। 1955 तक बजट सिर्फ अंग्रेजी में ही पेश होता था, इंग्लिश में ही पेश होता था बजट। कांग्रेस सरकार ने ही इसे अंग्रेजी हिंदी दोनों में ही पेश करना शुरू कर दिया था। ठीक है, 1980 से वित्त मंत्रालय के भीतर ही सरकारी प्रेस में बजट के मुद्रण की शुरुआत हुई, ये तो पहले ही बता दिए, 1980 तक वहाँ छपा। चलिए।